बी एसेन, सिक्स सेमेस्टर, बायो स्टेटिस्टिक्स, इसमें हमारे पास एक टॉपिक है जिसका नाम है परसेंटाइल्स एंड नॉर्मल डिस्टिबूशन, एक छोटा सा टॉपिक है जिसको आज हम डिसकस करते हैं, सरबख्तियार अली शाह की स्लाइड्स हैं, सबसे पहले आप इस वर्ड को देखें, परसेंटाइल, ठीक है, मैं आपको इसका एक बेसिक कंसेप्ट समझाता हूँ, अब तक जो आपने इससे मिलता जुलता वर्ड पढ़ा है, वो है परसेंटेज, ठीक है, आपने परसेंटेज का लफज आसानी से पढ़ा है, आपको समझ भी आती ये परसेंटेज क्या होती है, कि लेट सपोस किसी के मार्क्स आ गए 95 परसेंट, तो ये एक परसेंटेज होती है, बहुत हाई परसेंटेज है, इसी तरह 90 परसेंट मार्क्स आ गए, एक हाई परसेंटेज है, किसी की 88 परसेंट आ जाते हैं, किसी की 85 परसेंटेज आ जाते ह परसिंतेज का ठीक है अब मैं आपको इ potrzeb बात समझाता हूं आप जरा समझ हिए गा फर्स करें आपके पास एक group है पांच लोगों का ठीक है एक दो यह टीन चार पांच पांच लोगों का ग्रूप है मैं आपको बताता हूँ कि यह जो student है यह वाला ठीक है इस student ने score किया है 90% 90% score करना यानि कि जाहर सी बात है एक बहुत अच्छा score है 90% score ठीक है यानि high percentage मानी जाती है ठीक है तो यह तो high percentage है अब अगर मैं बताओं कि इस ग्रूप में इस बच्चे ने अभी तक जो हम बात कर रहें 90% की तो बहुत High है लेकिन अगर मैं बात करूँ इस यह वाले की तो यह वाला जो है इसने Score किया 89% ठीक है लेकिन यह जो यह वाले है इसका Score हुवा 93% इसका Score था 95% और इसका Score है 97% अब जर आप देखें कि पहले मैंने बात की थी इस बंदे की कि इसका जो 90% का score है वो बहुत high score है लेकिन जब मैंने आपको इसके group members की score बताए तो इसकी group members में 93, 95, 97 इतने high score वाले बैठें अब क्या बता अब आप क्या कहते हैं अब ये 90% वाला कहाँ fall करता है कि अब ये 90% कोई अच्छा score है तो आपके लिए 90% पहले बहुत ज्यादा था लेकिन जब एक group में आपको पता चला कि group में अगर देखा जाए तो इस बंदे का score कुछ ज्यादा अच्छा नहीं है तो इसलिए फिर हम एक अलग concept इस्तेमाल करते हैं वो है percentile का ठीक है percentile देखें percentage आपको किसी की individual percentage बता सकती है एक total score में से कितना percent score हुआ वो बता सकती है percentage आपको एक group के साथ comparison करके नहीं बताती percentage आपको किसी भी इनसान की group के अंदर क्या position है नहीं बताती तो अगर आपने किसी value को group में देखना है अगर आप किसी value की position find करना चाहते है in the group तो फिर आप use करते हैं percentile वाला concept percentile percentile आपको group position बताता है कि group में एक इनसान की क्या position है और ये कैसे बताता है percentile आपके पास जितनी भी values होती है सारे data को 100 parts में divide कर लेता है जितना भी data दोगे percentile उसको 100 parts में divide कर लेगा और फिर percentile आपको बताएगा कि इस 100 parts में किस part पे apply करते हो मतलब कि अगर आप कह दें कि किसी बंदी की percentile है 85 percentile 85 percentile का मतलब है कि ये 85 percent यानि 85 percentile यहाँ fall करता है यानि कि 85 percent लोग इस से पीछे हैं 85 percent लोग इस से पीछे हैं ये top के 15 percent में लाए करता है that is the concept of percentile अगर कोई कहे कि मेरी percentile 92 percentile है 92 percentile का मतलब कि 92 percent लोग बैक पीछे रह गए और ये top के 8 percent लोगों में शुमार होता है तो percentile आपको group के अंदर position बताती है ये खुबसूरती होती है percentile की इतना ही simple सा concept है एक छोटी सी example और ले लिए फर्स कीजिए आपको एक बन्दा कहता है कि उसकी 95 percentile है 95 percentile का मतलब क्या हुआ कि इस 100 में से 95 positions 95 position से ये बन्दा आगे है 95 पीछे हैं इससे 95 percentile का मतलब 95 percent लोग इससे पीछे हैं ये top के 5 percent में लाए करता है तो ये होती है percentile इतना खुबसूरत concept है ये अब आपने करना क्या है percentile को relate करना है normal distribution के साथ normal distribution का concept मैं उमीद करता हूँ कि आपको आता होगा बहुत पहले हमने discuss किया था कि normal distribution किसी भी population की ऐसे distribution होती है कि जो mean होता है mean उसके जितने करीब करीब values होंगी उसकी frequency ज्यादा होगी और जैसे जैसे values दूर होती जाएंगी वैसे वैसे frequency कम होती जाएगी जिसकी वज़ा से एक bell shape कर्व बन जाती है इस तरह की distribution को हम normal distribution कहते है और यह जो beach वाली line है जिसको mean भी कह सकते हो median भी कह सकते हो तो above the median भी 0.5 values होती है below the median भी 0.5 values होती है और इन तमाम को अगर add कर लिया जाए तो यह total 1 के बराबर होता है that was the normal distribution हम normal distribution और percentile का concept आपस में अब combine करके पढ़ेंगे for example कहते हैं suppose z has a standard normal distribution कहते हैं कि फर्स कीजी आपके पास एक normal distribution है जिस तरह आपको इस diagram में दिखाई दे रही है एक normal distribution बनाई गई है कहते हैं कि इसकी आप 84th percentile मालूम कीजिए 84th percentile देखें simple सी बात है 84th percentile का मतलब 84 percent below यानि 84 percent पीछे आप कहां file करते हैं जो आगे के 16 percent values हैं 84 percent का मतलब 0.84 तो अगर आप इसको देखें यह जो आपके पास normal distribution curve बनी है 0.84 कहां लाए करता है देखें बीच में तो mean है ठीके जहां पर आप कह सकते हैं कि 0 है 0.84 जाहर सी बात है इस 0.5 में लाए करता है यह जो point है यह point यहां पर क्या है 0.84 तो 0.84 बना कैसे 0.5 यहां से लेके यहां तक और इतना कहाएगा यानि आप इस 0.84 को 0.5 यहां पर आ गया और इसमें 0.34 इस side पर आ गया ठीक है आपने find क्या करना है 84th percentile तो इस 0.5 को देखिए ठीक है 0.84 से अगर आप यह वाला 0.5 माइनस कर देंगे तो आपके पास क्या आएगा 0.34 यानि 0.84 कैसे आया 0.5 पहले हिस्से से और अगले हिस्से में वो कितना गया सिरफ 0.34 तो इस 0.34 को आप z table में चेक करें देखिए जी टेबल में यह 0.34 किदर आता है अगर आप देखिए 0.34 यह चेक करें यह यह वैलियो है तो आप परसंटेज से जी स्कोर कैसे निकालेंगे कि इस वैलियो को और इस वैलियो को आपस में एड कर लेंगे तो 0.34 के लिए जो जी स्कोर होगा वो 1.0 प्लस 1.0 यहां से आया और 0.00 यहां से 0.00 तो क्या आगया 1 तो यानि कि 0.34 के जो जी स्कोर होगा that is 1 अच्छा एक दूसरी एक्जंपल है कहते हैं find the 50th percentile और median of the norm standard normal distribution median आपको पता है median यह जगा होती है ठीक है अब इस से पहले भी 0.5 है इस से आगे भी 0.5 है यानि इस से पीछे भी 0.5 यानि 50 परसंट इस से आगे भी 0.5 यानि 50 परसंट इस से आगे बीच का point है central point और आपने इस central point को find करना है अब आप देखें central point पे z score क्या है 0 तो यह एक बहुत important mcq है कि 50th percentile पे z score कितना होता है तो हमेशा याद रखिए 50th percentile के उपर z score होता है 0 इस बात को खसूसन याद रखिए यह mcq के लिए आप से पूछा जा सकता है अब है find the 16th percentile 16th percentile हम कैसे find करते हैं अभी पहले आपने 84 percentile find किया था 16 भी उसी तरह find करेंगे देखे 16th percentile का मतलब क्या होता है 16 percent या इसको आप लिख सकते हो 0.16 ठीक है अब देखें curve बनाए आपने यह आपके पास median है 0.16 जाहर सी बाते इस 0.5 से कम ही है तो यह यहां पे आता है इस जगह पे 0.16 तो यानि यहां से लेके यहां तक का जो area cover हुआ है वह 0.16 है और जाहर सी बात है minus है minus मतलब left side पे है तो इस 0.5 में से आप 0.16 minus कीजिए 0.5 में से अगर minus करेंगे 0.16 तो यह आजाएगा 0.34 तो यह जो आपके पास area है यह area क्या हुआ 0.34 आप 0.34 के लिए अगर जी स्कोर निकालेंगे तो क्या आएगा अभी आपने खुद देखा है 1 आता है लेकिन इस case में क्यूंकि minus था तो साथ में minus का sign लग जाएगा क्यू बिलो है यह कुछ वैसी basic concept से क्या परसंटाइल से जी स्कोर कैसे निकालते हैं अब आते question solve करने पे क्या आप question कैसे solve करते हो कहते हैं suppose the reaction time of a drug x ठीक है एक ड्रग है x has a normal distribution with a mean of 10 minutes and standard deviation 2 minutes ठीक है आपको एक drug दी दी गई जिसका जो mean है mean यानी mu वह है 10 minutes का और उसका standard deviation यानी sigma है 2 minutes का ठीक है अब वो क्या कहता है 50th percentile find out कीजिए अभी मैंने 2 minutes पहले आपको क्या बताया कि 50th percentile के लिए z score क्या होता है 0 होता है ठीक है तो अब आपको अगर z score का formula याद है z score is equals to x minus mu divided by sigma आपसे पूछा क्या जा रहा है आपसे पूछा जा रहा है कि suppose reaction time है एक particular drug x का ठीक है उसका mean 10 है और उसका standard deviation 2 है आप 50th percentile find out कीजिए 50th percentile पे mean score क्या होगा यापसे इस x इस mean के बारे में पूछा जा रहा है sigma आपको दिया गया है two minutes mu आपको 10 दिया गया आपसे x पूछा जा रहा है और z का score zero है इस formula को थोड़ा में rear range करूं यह कैसे कर सकते हैं आपने x find करना है तो देखें x equal हो जाएगा उस side पे z था तो z वैसे ही लिखा sigma याँ divide हो रहा है equation के उदर जाते क्या हो जाएगा यह multiply हो जाएगा तो z और sigma आपस में multiply हो जाएगे यह देखें minus mu है यह इदर minus हो रहा है तो अगर यह equation के उदर चला जाए तो plus हो जाएगा तो इदर यह plus हो जाएगा तो x is equal to z की value 50th के लिए तो 0 होती है तो 0 multiply by sigma वैसे तो 2 है लेकिन 0 multiply by 2 0 ही होता है plus mu की value है 10 तो 10 x is equals to 0 plus 10 यानि 10 minutes तो यहां आपके दो दूसरे mcq आ जाता है पहला mcq क्या था कभी भी 50th percentile हो तो z score 0 होगा that is the first mcq second mcq है कि अगर 50th percentile का z score 0 है तो mean value क्या होगी mean value वही होगी जो आपको given है यहां 10 है तो 10 आएगी यहां पे 20 होती तो mean value 20 आती यहां पे 30 given होता mean value 30 आता यानि कि 50th percentile पे z score 0 होता है और mean value वही mean value होती है जो आपको given होती है ठीक है अब कहते हैं इसी question के लिए अगर आप 84th percentile find करें तो वह कैसे करेंगे तो आप देखें 84th percentile हम कैसे find करते हैं तो 84th percentile का मतलब होता है 0.84 ठीक है आप draw करें इस तरह से curve यह आपनी normal distribution draw हो गई mean value क्या है mean value आपको पास given है with the mean of 10 ठीक है तो इधर आपके पास है 10 mean value 10 है इधर भी 0.5 इधर भी 0.5 0.84 obviously कहीं यहां पर fall करता है 0.84 इस value पर क्या fall करते है 0.84 तो यानि कि इस 0.5 में से आप इस 0.84 को minus कर ले 0.84 minus 0.5 इसका answer आ जाएगा 0.34 अब आप बताएं Z score 0.34 कितना होता है अभी दो तीन बार मैंने solve किया यह 1 की equal होता है 1 की equal तो इसको आप put कर देए यह देखे मैंने formula लिखा वाया आपके लिए simply इसमें आपने put कर देना है x is equals to z multiply by sigma plus mu so x is equal to z कितना है 1 1 multiply by sigma sigma दिया हुआ है 2 1 multiply by 2 plus mu कितना दिया हुआ है 10 तो यहाँ पे आप लिखेंगे 10 तो 2 plus 10 is equals to 12 minute तो इस तरह से आपका यह question solve हो गया option b जो है इसका जो answer आता है that is 12 minutes तो simply मैंने 84th percentile को आपके सामने इस तरह से solve कर दिया है कि यह वही diagram है इसमें आपके लिए solve किया गया देखें यह आपके कहते हैं कि यहाँ पर क्या है आपके आपके पास जो mean है उसका ठीक है अब mean आपको दिया गया था कि 10 है सही हो गया फिर 84th percentile आप find कर रहे थे 84th percentile का मतलब 0.84 होता है 0.84 फर्स कीजी यहाँ fall कर रहा है तो 0.84 का जो 0.5 percent है वो इदर है और 0.34 है यहां से लेकि यहां तक total 0.84 है उसमें से 0.5 उदर आगया और 0.34 इदर आगया इसके लिए आपने क्या find किया z-score जो के 1 आया और उसको formula में put किया और आपके पास 12 minutes answer आ गया है अब एक next question है कहते हैं suppose the age in a population has a normal distribution with the mean 50 years and standard deviation 10 years देखें simple सी बात है आपको जो mean दिया है यानि mu की value है 50 years और आपके पास sigma कितना दे दिया 10 years ठीक है दो values आपको दे दिया है अब पहला पहला सवाल क्या है find the 50th percentile of the age देखें सबसे पहली बात ही उसने 50th percentile की की है क्या मैं उस वक से कह रहा हूँ आपको 50th percentile का मतलब z score is equals to 0 ठीक है जब z score 0 है तो solve कर लीजिए तो z आपके पास already क्या है जीरो है देहादा जो first question है उसमें क्या है x is equal to 0 multiply by sigma कितना है 10 plus 50 x is equals to 0 plus 50 x is equals to 50 तो एक mcq तो मैंने भी थोड़ी देर पहले क्या बताया कि अगर 5th percentile होगा 5th percentile का मतलब z is equal to 0 और दूसरा mcq का बताया कि कभी भी 5th percentile में z 0 हो तो आपके पास mean की value वही होगी जो दी होती है जैसे mean यहाँ पर 50 दिया हुआ है तो देखें आंसर भी 50 ही आ है ठीक है यह तो एक question है दूसरा question है find the 65th percentile of the variable 65th percentile का मतलब क्या है 65th percent का मतलब है 0.65 ठीक है आप इसको इस तरह से draw कर लें ठीक हो गया यह बीच में mean है ठीक है mean आपको पते कितना है 50 years वह आपको दिया हुआ 50 अब इधर भी 0.5 इधर भी 0.5 0.65 कहां पर fall करता है जाहर सी बात है 50 यहां पर है 0.65 कहीं यहां fall करता है यह जगा जो है 0.65 की है तो इस area में fall किया अगर आप देखें 0.65 और 0.5 तो यह area निकालने के लिए करेंगे 0.65 माइनस 0.5 तो यह आ जाता है 0.15 ठीक है 0.15 इसकी value है अब आपने क्या करना है 0.15 को अपने कहां पर देखना होगा z table में तो हमने find करना था 0.15 देखें 0.15 यहां आता है 0.15 के उपर वाली value है 0.09 और अगर आप इसको इस तरह आगे लें तो यहां पर क्या value बन रही है 0.3 0.3 दोनों को add करेंगे 0.39 तो 0.39 इसका z score है तो अब आप इस value को put कर देंगे z score के formula में ठीक है क्या था वो तो कितना आया था यह 0.39 यह इसकी z score है अब आपने इस 0.39 को इस formula में put कर देना है यानि x is equal to z की जगा क्या put करेंगे 0.39 इसका आपने multiply करने इसको 10 years के साथ इसको 10 years के साथ multiply करेंगे और plus करेंगे 50 years ठीक है तो 0.39 को जब 10 से multiply करेंगे यह आ जाएगा 3.9 plus 50 that becomes 53.9 years तो आपके पास जो दूसरा question है 65th percentile उसका अंसर आ गया 53.9 years अब आते है question number c पे जो कहता है 10th percentile find करें तो अब आते 10th percentile पे देके simple सी बात है 10th percentile का मतलब क्या होता है यह नि 10 percent is equal to 0.1 ठीक है अब draw करें इस तरह से normal distribution curve यह आगई bell shape curve यह आपके पास mean है जो कि कहता है 50 है 0.5 इदर 0.5 इदर जाहर सी 5 से इसको minus कीजिए 0.1 minus 0.5 इसका अंसर आएगा 0.4 minus के साथ minus क्यों क्योंकि यह left side है below the mean है अब आप इस 0.4 को find out कीजिए z table में तो इस z table में अब हमने find करना है 0.4 कि सबसे पहले 0.4 की value कहां पी located है सबसे पहले आजें यहां पर यह देखें 0.4 यहां से एक value आ रही है इसको अब साथ लेके आता है तो यह आगे आते रहे आते रहे क्या इससे पहले तो कोई 0.4 नहीं हाँ इसके उपर यह वाला 0.4 है यानि सबसे पहले यह वाला 0.4 आता है अब 0.4015 सबसे lowest value है यह देखें ऊपर इसके है 0.09 और अगर इस लेवल पे देखें यह 1.2 ठीक है तो यानि के यहां से आपके पास आता है 1.2 0.09 प्लस 1.2 इसका अंसर आजएगा 1.29 ठीक है that means के 0.4 के लिए जो z-score आता है वो आते 1.29 लेकिन याद रखिए यह negative sign के साथ है अब इसको आपने formula के अंदर put करना होगा तो formula के था? x is equals to z उसके साथ में sigma प्लस mu z-score है minus 1.29 ठीक है इसके साथ sigma आपके पास जो sigma है याँ पे 10 years वो और plus करेंगे mu 50 ठीक है तो अगर आप इसको solve करें तो यह आजाता है 12.9 ठीक है minus 12.9 और साथ में 50 add करेंगे तो यह आपके पास answer आजेगा 37.1 years तो यह answer आता है option c का 37.1 years इस तरह से आप इस question को solve कर लेते हैं अब आती इस next question पे इसमें क्या कहते हैं if a set of score on an epidemiology examination are approximately normally distributed with a mean of 76 and standard deviation 4 देखें simple सी बात कहरा है कि epidemiology का paper हुआ किसी का score आए score में जो mean score था यानी जो मियू था वो है 76 ठीक है और standard deviation है 4 ठीक है sigma is 4 सही बात है अब वो आपसे मुखतलिफ तरह की सवालात पूछ रहे हैं सबसे पहला सवाल है what is the 33rd percentile of the variable square पहली बाद स्कोर स्वारी सबसे पहले क्या करें 33rd percentile 33rd percentile निकालना कोई मुश्किल चीज नहीं है आप खुद देखें 33rd percentile का मतलब क्या होता है 33 percent is equal to 0.33 ठीक है 0.33 आपने simply क्या करना है normal distribution में bell shape कर बना दे में कितना दिया हुआ है mean है 76 का ठीक है 76 आपने लिखा है यहां पर 0.5 इस साइड होगा 0.5 इस साइड होगा 0.33 कहां आता है जाहर सी बात है यहीं कहीं आता है below the mean है देखें कहां वह 0.33 0.5 से कमी है तो इस जगह पे आते 0.33 अब अगर आप देखें इस 0.5 में से 0.33 को माइनस करें तो 0.33 माइनस 0.5 तो आप simply क्या करें 0.33 से 0.5 को माइनस कर दें तो 0.33 माइनस 0.5 is equal to 0.17 लेकिन यह माइनस साइन के साथ होगा माइनस साइन के साथ माइनस का सिर्फ यह मतलब है कि वो below the mean है बाकी आपके पास 1.7 आ गया इस 0.17 को आपने सर्च करना होगा जी स्क्वेर टेबल में तो यह वो जी स्क्वेर टेबल है जहां पर अभी आपने थोड़ी दर पहले 0.4 भी find किया था उसकी values थी इसी तरह आपने 0.15 के लिए find किया अब आप क्या find कर रहे हो 0.17 तो देखिए सबसे पहले 0.17 मुक्तलिफ values लिखी गई है यह आपके पास है 0.17 0.17 में top की जो value है वो 0.04 है और अगर आप इसको इस side पे ले हैं तो यहां तक आपको मिलेगा 0.4 ठीक है प्लस करेंगे 0.4 तो 0.04 प्लस 0.4 इसका answer होगा 0.44 तो यह आपके पास Z-score है 0.17 का Z-score है 0.44 अभी इसको आपने वापस ले आने अपने formula में put करेंगे यह आपके पास question है जाप अब 33rd percentile find कर रहे हैं और Z-score आ चुका है 0.44 माइनस के साथ अब formula में put कर दें ठीक है X is equals to Z-score multiply by sigma plus mu Z-score आपके पास है minus 0.44 sigma आपके पास दिया गया है with a standard deviation 4 यहाँ पर आ गया 4 और plus करना है आपने mu यानिके 76 ठीक है अब आप इसको solve करें इसका जो answer आएगा 74.24 ठीक है तो 33rd percentile अगर आप चेक करें तो वैसे तो mean 76 है लेकिन 33rd percentile पे 74.24 आता है अब next चेक करतें next में वो क्या कहता है वो कहता है what percent of students who take this examination score at most 78 what percentile is score 78 अब यह वाला solve करते हैं तो सबसे पहले आप क्या करें इस तरह से एक normal distribution कर्व बनाए ठीक है यह अपने normal distribution कर्व बना ली एक आपके पास कहता है mean 76 अब question को गौर से सुनिये यह अक्सर students पूछते भी है कि हम कब plus करते हैं कब minus करते हैं तो अब और से सुने question में क्या कहता है what percent of students who take the examination score at most 78 at most most का मतलब ज्यादा कहता है कि यह जो test हुआ है जिसका mean 76 है maximum at most 78 score कितने student ले सकते हैं यानी maximum maximum अगर आपने 78 देखना है तो वो पूछता है कि maximum 78 percent अगर score है तो कितने student ले सकते हैं यानी आप maximum 78 km रखो most 78 78 से उपर नहीं 78 से नीचे नीचे आपने बताना है कि कितने students हैं जो इतना score कर सकते हैं तो अब आपने इसका mean score find करना है जी score देखें आपके पास एक value दी गई 76 दूसरी value दी गई 78 तो आपके पास simple सा formula है जी score का जी is equals to x minus mu divided by sigma ठीक है एकस आपको कितना दिया गया 78 mu कितना है आपके पास 76 78 minus 76 और sigma कितना है 4 ठीक है तो यहां से 2 आया यहां से 4 आया it is equals to 0.5 अब आपने क्या करना है इस 0.5 को z score में देखना है यानि अब आपने 0.5 आपके पास z आ गया z table में देखेंगे कि 75 के लिए z table में कौन सी values given होती है जब आप z table में जाएंगे तो वहां पे आपको मिलेगा जब 0.1915 ठीक है यानि यह जो आपके पास region है यह region इस value पर क्या answer आता है 0.1915 अब मेरी बात गौर से सुनिए यह region मैंने जैसे कहा कि at most at most का मतलब maximum maximum students 78 number लें तो कितने students है तो यह वाले students भी शामिल है और यह तमाम students भी शामिल है यानि maximum आप इतने level तक जा सकते हो इस से 0 से लेके maximum 78 तक जाओ तो यह सारे students है तो यानि के 0.5 यह वाला और यह वाला भी add करें प्लस 0.1915 क्या आएगा यहाँ पर आपके पास answer 0.5 और 0.1915 तो यह आजेगा 0.6915 ठीक है 0.6915 इसका answer आते हैं यह जो आपके पास option B है ठीक है अब देखते है option C के उसमें क्या लिखा अब है option C है what percent of students who take this examination get a score at least 67 what percentile आप गोर से सुनिये यह आप पे mentioned क्या है at least at least का मतलब कम से कम मैं आपको समझाता हूँ with the bell shape curve first कीजिए आपके पास एक bell shape curve आपने यह बना ली ठीक है इस तरह से आपके पास bell shape curve आ गई mean score आपके पास क्या है mean score is 76 यह आपके पास आ गया 76 सवाल में क्या कहता है कि mean score 67 अगर है 67 तो क्या पूछता है कि जितने students हैं जिन्होंने exam दिया at least 67 score कितने student ने लिया है कम से कम भी score हो तो 67 score हो यहनि 67 से कम ना हो 67 से ज्यादा बेशक हो लेकिन at least 67 आपने 67 बताना है कि at least 67 स्कोर हो इससे ज्यादा हो सकता है इससे कम नहीं हो सकता है यानि आप इस values को consider नहीं करेंगे आप इन values पे जाएंगे कम से कम limit यह है यह वाली नहीं है कम से कम limit अगर यह है तो आपने सिर्फ इससे आगे वाली चीज़े consider करनी होंगी तो 67 दिया गया formula वही है z score is equals to x minus mu divide by sigma x क्या है 67 minus mu क्या है 76 sigma आपके पास दिया हुआ है 4 इसका answer आपके पास क्या आता है minus 2.25 तो minus 2.25 को आपने देखना है z table में z table में देखने के बाद आपको पता चलता है कि जो minus 2.25 है वो आता है 0.4878 तो देखें यह जो values है यहां पर यह वाली values आपको देती है 0.4878 एक तो यह आ गई और यह जो आपके पास इस side पर है above the mean यह 0.5 यह तो 0.48 यहां से और 0.5 above the mean इन दोनों कापस में add कर लेंगे तो जब इन दोनों कापस में add करेंगे यह आएगा 0.9878 यह परसंटाइल में पूछ रहा है word परसंटाइल तो simply क्या करेंगे 98.78 परसंटाइल यह इसका answer होगा ठीक है अब आते हैं इस topic के last question पर यहां पर आपको क्या given है एक figure given है यह वाली जहां पर बेसिकली यह लोगों के systolic blood pressures है ठीक है लेकिन systolic blood pressure आपको परसंटाइल की form में given है परसंटाइल जैसे कि यह बीच में normal है फिर यह 40 परसंटाइल above the mean 5 परसंटाइल 5 परसंटाइल और below भी 45 और 5 ठीक है पहला question क्या पूछता है determine the z score for the various cutoff points determine क्या करने z score कोई मुश्किल चीज नहीं है आपको यह आपको यह पर क्या दिया गिया है 40 परसंटाइल दी गई है 40 परसंट का मतलब क्या होता है 0.4 ठीक है तो आप ज़रा 0.4 को z table में चेक करके बताएं तो यह वो z table है आपने पहले भी 0.4 के लिए यहां पर और यहां से अगर देखेंगे 1.29 तो 1.29 1.2 प्लस 0.09 0.09 तो यह हो जाएगा 1.29 तो आज ही अपने question के उपर तो यह आपके पास question है 0.4 के लिए जो z score है वो कितना है यहां पर 1.29 अच्छा यही चीज बिलो दमीन भी है तो यहां पर आजएगा minus 1.29 अब 40% के बाद जो 5% है यानि के total कितना हो जाएगा 45% इसके लिए 45% तो 45% के लिए क्या करेंगे 45% is equals to 0.45 वहीं z table पे जाएगे और 0.45 की value मालूम कर लें तो यह देखें 0.45 यह value यहां पर लिखी हुई है ठीक है अबव 0.05 और इस side से अगर आप देखें 1.65 यहीं 1.6 एक side से आ गया और उपर 0.05 एड करेंगे तो यह 1.65 बन जाएगा तो अपने question पे आएं यह 45 इसके लिए क्या है 1.65 तो अबव दे मीन क्या हो जाएगा यहां पर जी स्कोर है 1.65 और बिलो दे मीन वही 45 है माइनस 1.65 अब थर्ड भी कह है मजीद 5 परसंट बढ़ा दिया यानि के 50 परसंट तो 50 परसंट 0.5 हो जाएगा 0.5 को जब आप जी स्कोर टिबल में चेक करेंगे तो आपके पास answer क्या आएगा 3.9 ठीक है तो 3.9 आपके पास इधर आ जाएगा और माइनस 3.9 आपके पास इधर आ जाएगा तो यह ओप्षिन ए जो था determine the z-score तो आपने इन तमाम के लिए z-score find out कर लिया है अब कहता है option B में find the equivalent cut of points in the term यानि कहता है कि अगर मैं आपको mean दे दू mean यानि mu is equal to 130 कर दूँ और आपको standard deviation sigma 17 दे दूँ तो फिर आप मुझे इन तमाम points के लिए equivalent cut of values बता दें बस वो ही question आपके पास z-score सारा given है तो z-score सारे हमने calculate कर लिए है अब यह option B के लिए हम solve करें फार्मूला तो आपको आता ही है x is equal to z sigma plus mu ठीक है तो z-score sigma और mu इसको हम solve करेंगे इस तरह से सबसे पहले हम इस 40% के लिए solve करते हैं इसके लिए ठीक है तो इसके लिए अगर आप देखें क्या होगा x is equal to z z की value है 1.29 multiply by sigma sigma आपके पास है 17 17 plus करेंगे mu mu कितना है 130 ठीक है 130 तो जब आप यह solve करेंगे 151.93 अब इसी के लिए अगर अब इस side पे आते हैं यानि कि minus के साथ अगर check करें x is equal to minus 1.29 multiply by 17 plus 130 तब इसका answer आपके पास आएगा 108.07 यानि कि normal से इसके साथ अगर 40% है तो 151 और अगर minus के साथ करेंगे तो 108 अब आते हैं इसके लिए यह जो आपके पास 1.65 था so x is equal to z sigma plus mu ठीक है so x is equal to z की value क्या है 1.65 1.65 multiply by sigma sigma की value दीग गई है 17 तो आपने 17 कर ली plus mu mu कितना है 130 तो इसको solve कीजिए 1.65 into 17 plus 130 तो इसका answer आजाता है 158.05 और अगर इसी question को आप negative sign के साथ करेंगे x is equal to minus 1.65 के साथ minus 1.65 multiply by आपके पास है 17 plus 130 तो आपके पास इसका answer आएगा 101.95 ठीक है अब आते है इस आखरीज point के हो यह जो आपके पास 3.9 है नहीं 50% के लिए तो 3.9 तो x is equals to z sigma plus 130 ठीक है जी की जगा आपने put कर दिया 3.9 सिग्मा में आपके put कर दिया 17 और plus करेंगे 130 इसका आपके पास answer आजाएगा 196.3 इसी जगा पे अगर आप minus 3.9 put कर दिया यह एक्स is equals to minus 3.9 यह जी minus 3.9 इस साइड के लिए minus 3.9 उसको multiply करें 17 से और plus कर दिया 130 तो यह आपके पास आएगा 63.7 तो 63.7 तो 63.7 इंतहाई लो यह नि hypertensive hypertension बहुत ही low blood pressure है तो आपके पास तक्रीबन तमाम values solve हो गई है option a b solve option b b solve हो गई है इस तरह से आपके पास यह जो चोटा से unit था percentile के हवाले से यह complete हो गया है फिर भी अगर आपको कहीं पे confusion था है यह आपको नहीं समझ जा रही कमेंट सेक्शन आपके लिए open है कोई भी सवाल हो आप जरूर बूचिएगा झाल